दोस्तों, आज मैं आपको बताऊंगा कि companiyan जो होती हैं fraud करने के लिए कितने सारे तरीके निकाल लेती हैं ताकि जो मासूम लोग हैं उनको fraud में फंसा फंसाया जा सके। और ख़ुद तो company paisa जो है बना लेगा, लेकिन लोग जो हैं मासूम उसमें फंस जाते हैं। और लोगों को फंसाने के लिए बहुत सारे इनके पास टिप्स और ट्रिक्स होते हैं। अब मैं एग्जाम्पल के तौर पर उस company का नाम जो है एक्स वाई जेड रख देता हूँ, ठीक है। मैं नाम नहीं लेना चाहता हूँ इस तरह के फालतू company का, जिससे कि हम नाम अगर लेंगे तो एक तरह से मैं उसको प्रमोट करूँगा, तो वो काम मैं नहीं करूँगा। अब मान लीजिए एक एक्स वाई जेड company है, तो ये company क्या करती है कि अपने इसके एजुकेशनल प्रोडक्ट्स हैं, ठीक है, जो लोगों के बेनिफिट्स के प्रोडक्ट हैं, एजुकेशनल प्रोडक्ट, ठीक है, ये Sel करती है। अब company क्या कर रही है एक्स वाई जेड कि वो जो है एक affiliate marketing वाला एक जो है ना उसमें मॉडल चालू कर दी है, जिसमें कि लोग जुड़ सकते हैं और एक्स वाई company के एक्स वाई जेड company के जो एजुकेशनल प्रोडक्ट हैं उसको बेच सकते हैं, ठीक है। अब इसमें भी प्रॉब्लम ये है कि एक्स वाई जेड company में जब आप उनके प्रोडक्ट को बेचने के लिए जुड़िएगा तो उसके लिए भी आपको एक बड़ा amount अपने घर से देना पड़ेगा, बहुत बड़ा amount, तब जाके आपका एडमिशन होगा एक्स वाई जेड company में उस प्रोडक्ट को Sel करने के लिए, समझें। अब जब आप Sel करोगे एक्स वाई जेड का प्रोडक्ट, तब जाके आपको Commission यहाँ पर मिलेगा। अब इसमें भी सबसे बड़ा प्रॉब्लम क्या है वो समझ लीजिए। ये company इतना अच्छी तरीके से fraud कर रही है कि अब क्या हो रहा है कि मान लीजिए आप अगर एक्स वाई जेड company में जुड़ना चाह रहे हो तो आप क्या करोगे, यूट्यूब पर या गूगल पर जाके लिखोगे X Y Z company fraud, X Y Z company complain, X Y Z company review, क्योंकि आपको देखना है कि वो company कैसी है, उससे किसी को फ़ायदा हो रहा है कि नहीं। तो ये company क्या करती है एक्स वाई जेड, उसने जो लोग उसमें ज्वाइन है, जो लड़के या जो आदमी उसमें ज्वाइन है, उन लोगों से जो है ना सारा वीडियो बनवा दिया है, ठीक है ना, उसी टाइटल में X Y Z fraud company है तो एक्स वाई जेड company को एक्सपोज कर रहा हूँ, एक्स वाई जेड company बहुत ही ज़्यादा लोगों को लूटती है, एक्स वाई जेड company जो है एक्सपोज, इस तरह के टाइटल दे दे के खुद उस company ने ही अपने लड़कों से, अपने चेहरा चपाटियों से जो जो उनको ज्वाइन किए हुए हैं उनसे वो वीडियो company बनवा दी है। अब आप यूट्यूब पर या गूगल पर जाके सर्च करोगे तो केवल उनके ही वीडियो आएंगे। आप सोचोगे कि चलो ये देख लेते हैं वीडियो में जो है ना हमको सही चीज़ मालूम चल जाएगा, लेकिन जब आप वीडियो देखोगे तो वही एक्स वाई जेड company के जो लोग हैं जिसमें काम कर रहे हैं वही लोग वीडियो बनाए हैं, तो वो लोग तो उस company के बारे में कोई बुराई तो करेंगे नहीं। शुरुआत में तो बुराई करते हैं तो लगेगा आपको कि बुराई कर रहे हैं, लेकिन अंत जाते जाते उस company के बारे में वो सिर्फ पॉजिटिव बोलना स्टार्ट कर देते हैं। तो सही जानकारी आपको उस बिजनेस के बारे में या उस company के बारे में नहीं चल पाता है। तो ये भी एक fraud करने का एक तरीका है जिससे कि कोई भी व्यक्ति जो है उस company के बारे में सही डिटेल्स नहीं जान पाए। ठीक है, तो एक company fraud करने के लिए अलग-अलग तरीके के जो है ना टिप्स और ट्रिक्स जो है अपनाती है। तो आज के ज़माने में अगर आपको fraud से बचना है तो आपको अपना पूरा दिमाग जो है खुला रखना होगा, चीज़ों को समझना होगा, ठीक है, अच्छे तरीके से समझना होगा, उसके बाद ही कोई काम आपको करना होगा। आज के समय में बहुत सारे एफिलिएट वर्क हैं जिसमें आप फ्री में ज्वाइन करके बहुत अच्छा पैसा कमा सकते हो, जैसे कि अमेजन का affiliate marketing हो गया, फ्लिपकार्ट का हो गया, या फिर क्लिक बैंक का हो गया, ये सब फ्री है। और यहाँ के प्रोडक्ट भी अगर आप प्रमोट कर रहे हो और उसका सेल होता है, लोग खरीदते हैं तो अच्छा Commission आपको मिलता है। तो, तो फिर जो है हमको जो फ्री में अच्छे अच्छे company मिल रहे हैं affiliate marketing करने के लिए, तो हम पैसा दे के एक्स वाई जेड company में क्यों करेंगे इसको, क्यों करेंगे? इतना बड़ा बड़ा amount दे के उसके product को Sel करेंगे, फिर हमको उसमें से थोड़ा सा Commission देगा, क्यों? ऐसा नहीं, ठीक है। और दूसरा बात कि इस तरह से लोगों को ये गुमराह कर रहे हैं, इस तरह के वीडियो बना रहे हैं, तो इसका मतलब तो यही है ना कि आप जो है लोगों को गुमराह कर रहे हो, सही तरह से काम नहीं, काम नहीं कर रहे हो। आदमी को इस हाथ से अगर कान पकड़ना है तो आप जो है हाथ घुमा के पकड़ रहे हो कान, है ना। तो ये होता है पब्लिक को गुमराह करना। तो ये जो इस तरह की company जो करती है वो तो बिल्कुल fraud है, ठीक है ना, जो अपने असली चीज़ को सामने नहीं आने देती है। अब मान लीजिए कि कोई व्यक्ति एक्स वाई जेड company में ज्वाइन कर ले रहा है एज ए एफिलिएट और उसको अच्छा एक्सपीरियंस नहीं मिला, वो बिल्कुल ठगा हुआ महसूस कर रहा है। अब वो भी जाके यूट्यूब पर अगर वीडियो बना देगा उस company के बारे में ठीक है, तो उसका लोग तो देख ही नहीं पाएंगे, क्योंकि लोग जब वीडियो के लिए सर्च करते हैं गूगल पर या यूट्यूब पर, केवल उन्हीं एक्स वाई जेड company के जो भी चेला चपाटी है उनका ही वीडियो आता है। वो लोग केवल पॉजिटिव बात करते हैं, लेकिन टाइटल जो वीडियो के है, टाइटल जो उनका डिस्क्रिप्शन है वो निगेटिव होता है। तब तो कोई सही आदमी देख ही नहीं पाएगा। कोई रियल अगर सही में कंप्लेन करे उस company के बारे में तो उसको तो कोई जान ही नहीं पाएगा। अब बताइए, सारे वीडियोज़ में अब रियल पर्सन को खोजना कितना मुश्किल वाला बात है। लोग तो वीडियो देख देख के बोर हो जाएंगे। तो यही है इस एक्स वाई जेड company का चाल, ठीक है। और इस चाल के चलते ही जो है लोग जो है उस company के बारे में कुछ नहीं जान पाते हैं, ठीक है। तो दिमाग खुला रख के जो है काम कीजिए, company को पहचानिए, अपना दिमाग लगाइए और उसके बाद ही किसी company को ज्वाइन कीजिए। अदरवाइज fraud के चक्कर में पड़ जाओगे और आपका बहुत सारा मेहनत का पैसा जो है बर्बाद होगा। धन्यवाद।